Hello friends, neet 2019 kinematics के इस Question में हमें कहा था कि speed of swimmer in still water is 20 metre per second, speed of river water is 10 metre per second and is flowing due east. If he is standing on the south bank and wishes to cross the river along the shortest path, the angle at which he should make his strokes with respect to north is given by. तो Question में हमें दिया है speed of swimmer still water में, इसको हम v से रिप्रेजेंट करते हैं 20 metre per second. Speed of river water दिया है 10 मीटर पर सेकेंड और रिवर फ्लो कर रही है ईस्ट में और जो swimmer है वो साउथ पे खड़ा है और shortest path से रिवर को क्रॉस करना चाहता है। एंगल पूछा है जो वो नॉर्थ से बनाएगा। तो Question में जो सिचुएशन हमें दिया है हम उसको एनालाइज करते हैं। सबसे पहले हम अपने डायरेक्शंस डिक्लेयर करते हैं कि हम किधर क्या मान रहे हैं। तो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ हमने मान लिया। अब उसके बाद जो Question में कहा था उसी हिसाब से हमने रिवर बनाया। रिवर में हमारी जो रिवर की स्पीड है वो 10 मीटर पर सेकेंड, you से आप डायग्राम में देख सकते हैं, और जो पर्सन है वो 20 मीटर पर सेकेंड से स्विम करेगा। अब जो Question ने कहा है वो समझिए। साउथ पर आपका swimmer खड़ा है और उसको नॉर्थ से डायरेक्शन पूछा है, तो ये जो डॉटेड लाइन मैंने दिखाया है ये रिवर का विड्थ है और रिवर का विड्थ जो है उससे एंगल थीटा बना रहा है हमारा swimmer. अब ये इसी डायरेक्शन में क्यों स्विम कर रहा है ये आपको पता होना चाहिए कि आपको यहाँ पर आपके दो वेक्टर्स का रिजल्टेंट इस डायरेक्शन में चाहिए जो ब्लू एरो से मैंने यहाँ रिवर के डायग्राम में दिखाया है। क्यों? क्योंकि जो वेलोसिटी ऑफ swimmer हमें स्टिल वाटर में दिया है वो एक्चुअल में velocity of swimmer with respect to river है, जो कि होता है velocity of swimmer minus velocity of river. और हमें चाहिए कि वेलोसिटी ऑफ swimmer जो है, वेलोसिटी ऑफ swimmer जो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में आएगा वो क्या आएगा, velocity of swimmer with respect to river plus velocity of river. Velocity of swimmer with respect to river यहाँ v दिया है और आपका जो रिवर का वेलोसिटी है वो u दिया है। तो एक्चुअल में Question में जिस वेलोसिटी से वो रिवर को क्रॉस करेगा वो वेलोसिटी होगा उसका वेलोसिटी जो कि हमें ग्राउंड के रेस्पेक्ट में दिखेगा और वो इन दोनों का वेक्टर सम होगा। तो इसका मतलब इन दोनों का रिजल्टेंट हमें यहाँ दिखना चाहिए। Parallelogram law of vector addition मैंने लगाया है और इन दोनों को इस तरीके से जोड़ा है कि हमें रिजल्टेंट जो है वो नॉर्थ के अलोंग मिल जाए। वो तभी पॉसिबल है जब मैं swimmer की वेलोसिटी को इस डायरेक्शन में एंगल थीटा पर लेता हूँ। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई है। आगे बढ़ते हैं। अब ऐसा होने के लिए क्या ज़रूरी है? ज़रूरी ये है कि आपकी swimmer की जो वेलोसिटी है इस वेलोसिटी का कंपोनेंट इधर की तरफ कितना आएगा? ये आएगा v sine theta. आप चाहते हो कि आपको स्विमर की वेलोसिटी नॉर्थ के अलोंग मिले, तो इसका मतलब ये है कि साउथ में उसके जो वेलोसिटी है वो रिवर की वेलोसिटी को बैलेंस कर ले, ताकि ना वो दाएँ जाए ना वो बाएँ जाए, वो सीधा रिवर को क्रॉस कर ले। सो ये इस क्वेश्चन की सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है जो आपको पता होनी चाहिए। तो v sine theta बराबर u होगा, साइन थीटा को u बाय v होना चाहिए। यहाँ पे u का वैल्यू रखते हैं 10, v का वैल्यू रखते हैं 20, तो ये आएगा वन बाय टू। ये कब पॉसिबल है? जब थीटा का वैल्यू कितना हो, 30 डिग्री। तो 30 डिग्री का एंगल बनाना पड़ेगा स्विमर को नॉर्थ के साथ रिवर को shortest path से क्रॉस करने के लिए, और यही shortest path है क्योंकि ये परपेंडिकुलर टू रिवर फ्लो है। I hope you will understood now. और इसके अलावा अगर आपको बाकी क्वेश्चंस के भी सोल्यूशन देखने हैं, उनके हिंट रिलेटेड वीडियोस चाहिए, कंसेप्ट रिलेटेड वीडियोस चाहिए, तो आप मेरे चैनल पर उनको देख सकते हैं। जो लोग मुझे Instagram पे देख रहे हैं वो मेरे चैनल का लिंक बायो से जाके क्लिक कर सकते हैं।